जय श्री राम। दोस्तों, अगर आप भी YouTube पे वीडियोस बना बना के थक गए हैं, चाहे वो आपका व्लॉग हो, चाहे वो आपकी सिटिंग वीडियोस जैसी ये वीडियो आप देख रहे हैं, ऐसी वीडियोस है, कैसी भी वीडियो आप बना रहे हैं, बना बना के थक गए हैं कि आपकी Video Viral नहीं हो रही है, बाकी के लोगों की वीडियो कैसे वायरल हो रही है, my first vlog title पे कैसे वीडियोस वायरल हो रही हैं, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं। अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक किया है तो एंड तक देख लीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपकी यूट्यूब जर्नी के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और ये अगर आप इस चैनल को देख रहे हैं तो इस चैनल को देख के जज मत कीजिए। मेरा मेन चैनल है, मेन चैनल है जहाँ पर मेरे चार लाख से ऊपर सब्सक्राइबर्स हैं, साढ़े चार लाख होने वाले हैं। मेरा उसके अलावा मेरा एक व्लॉग चैनल भी है जहाँ पे मेरे ग्यारह हज़ार सब्सक्राइबर्स हैं और एक दो और भी चैनल्स हैं। ये ऐसा मैंने एज आ आपको रेफरेंस के तौर पे बताया ताकि आप मेरी बातों को सुने, समझें और मुझको कुंदू ना समझें कि मैं ऐसे बैठ के आपको ज्ञान दे रहा हूँ। दोस्तों, आपने देखा होगा कि आज की डेट में my first vlog नाम से टाइटल पे वीडियोस कितनी ज़्यादा वायरल हो रही हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? मैंने भी आपको, मैंने अपने चैनल पे वीडियो अपलोड किया हूँ इस टॉपिक से रिलेटेड। आप इस वीडियो को देखने के बाद देख सकते हैं वो वीडियो, पचास वीडियो सेम टाइटल पे मैंने डाला हूँ, पचास या पैंतालीस के आसपास my first vlog, और भर भर के मैंने क्लिक बेट किया हूँ, लेकिन मेरी एक भी Video Viral नहीं हुई। और बाकी के लोगों की कैसे हुई है वायरल, तो मैं आपको ये बताता हूँ। देखिए क्या है, मुझको ये लगता है, मैंने अपना एक्सपीरियंस इस बात में नोटिस किया हूँ मैंने कि ये बात मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि जितने भी गांव के लड़के हैं ना, वो लोग का ही सिर्फ my first vlog viral हो रहा है। और सबसे मेन बात कि वो लोग जैसे कोई बॉटल ले लेते हैं, बॉटल में सब कैमरा फंसा लेते हैं, मोबाइल फंसा लेते हैं और दिखाते हैं, कोई लाठी में फंसा लेता है। मैंने तो ये भी देखा हूँ कि कोई लौकी, इतनी लंबी लौकी है, इतनी लंबी खेत से तोड़ के उसमें ऐसा मोबाइल फंसाया हुआ है, कोई डंडे में, कोई झाड़ू में, मतलब अजीब अजीब। और दूसरी चीज़ ये हो रही है कि छोटे बच्चे, मतलब दस साल से अंदर के जो बच्चे हैं वो लोग को भी, पंद्रह साल के बच्चे, वो लोग को मोबाइल पकड़ा के ऐसा करवा रहे हैं और टाइटल में लिख दे रहे हैं my first vlog और थंबनेल में भी लिख दे रहे हैं my first vlog, तो वो लोग का वीडियो ही वायरल हो रहा है। और कोई मतलब क्वालिटी नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है, उनको खुद समझ में नहीं आ रहा कि वीडियो में क्या बोलना है, बस my first vlog title पे डाल रहे हैं, बच्चे ले आ दे रहे हैं वीडियो में लौकी, हाथी, घोड़ा, मतलब लौकी और डंडा, झाड़ू और उल्टी सीधी चीज़, बॉटल, कुछ भी थंबनेल में लगा दे रहे हैं और Video Viral हो जा रही है। लेकिन अब इनको कहाँ तक लोग देखेंगे, कई लोग बोलते हैं कि आगे इनका चैनल डूब जाएगा, लेकिन भाई मुझको तो यही लगता है कि जब तक इनका चैनल डूबेगा तब तक ऑडियंस इनके चैनल पे इतनी ज़्यादा हो जाएगी ना कि डूबेगा ही नहीं भाई, व्यूज़ आने ही आने हैं। मैं बोल रहा हूँ अगर आज देखो दस दस हज़ार इनके एक महीने के अंदर हो जा रहे हैं, अगर एक लाख हो गए, पचास हज़ार हो गए, तो कितनी भी गिरी से गिरी हालत में चार पाँच हज़ार व्यूज़ तो ईजिली आने वाले हैं इनको। तो ये चीज़ सोचना गलत है कि चैनल डूब जाएगा, मुश्किल है। जब क्या है, जब पैसे आने लगते हैं ना कहीं से भी, तो आदमी का मोटिवेशन बढ़ता जाता है और फिर आदमी और अच्छा काम करता जाता है। तो अब खैर वो दूसरी तरफ बात जा रही है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई आपको भी अगर Video Viral करनी है तो my first vlog title पे डाल सकते हैं, और थंबनेल में थोड़ा सा आपको भी ऐसा करना पड़ेगा। कुछ भी झाड़ू जिससे हम लोग घर झाड़ते हैं ना, वो वाली झाड़ू में आप बनाओ। उसका मैंने अभी तक अभी तक किसी को नहीं देखा कि वैसी झाड़ू में कोई <laughs> बनाया है वीडियो। तो वैसा लगाओ डंडा और उसमें बेहतरीन मोबाइल फंसाओ। लौकी में कोई फंसाया तो साले को आप मतलब सॉरी मेरी बात से बुरा मत मानना, मैं मोटिवेशन के लिए बोल रहा हूँ, आप बैगन में फंसा लो, केले में फंसा लो, कुछ भी करो यार। और आपके घर में अगर बच्चा नहीं है तो पड़ोसी का बच्चा ले आओ, किसी अगर आपका कोई दोस्त होगा, चाचा फूफा, किसी को भी, तो उसी को मोबाइल पकड़ा दो। मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ, मोबाइल पकड़ा दो और थंबनेल ले लो, या फिर बोल उसी को थोड़ी सी बात करवा लो वीडियो में, और अपनी वीडियो बनाने के पहले उसकी वीडियो क्लिप को लगा दो। और हर दिन हर दिन कोशिश करो कि उससे कुछ ना कुछ वीडियो आप बनवा लो। सिर्फ मुश्किल से मुश्किल दस सेकंड सिर्फ उसकी वीडियो आप अपने वीडियो के पहले लगा दो और एडिट करके अपलोड कर दो। हो सकता है आपकी वीडियो भी वायरल हो जाए। उस बच्चे को लोग देखने आएंगे, लेकिन बाद में लोग आपको देखने लेंगे। सिंपल सी बात है। शहर का था मैं, उसलिए शायद मेरी Video Viral नहीं हुई, मेरे पास कोई बच्चा नहीं था उसलिए शायद मेरी Video Viral नहीं हुई, और मैंने ये सारी चीज़ें वो लोहा हत्थी डंडा ये सब नहीं लगाया उसलिए शायद मेरी Video Viral नहीं हुई। और अब मन भी नहीं कर रहा है वो चीज़ करने का, पता नहीं कर भी सकता हूँ, एक्सपेरिमेंट के तौर पे मैंने वो चीज़ किया था तो मेरा नहीं हुआ था। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ कि भाई आप ऐसा कर सकते हो और गांव के हो तो आपको करना ही चाहिए यार। शहर के लोगों को शायद आजकल लोग देखना पसंद नहीं कर रहे, लेकिन गांव के लोगों को पसंद कर रहे हैं। तो अगर आप गांव से हैं तो इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाइए यार, ज़रूर आपको लोग देखेंगे और डरिए मत। बस थंबनेल में ऐसा बनाइए और वीडियो में कुछ भी बात करो, नहीं समझ में आ रहा कोई दिक्कत नहीं, ख़राब दिख रहे हो तब तो बिल्कुल बनाना चाहिए भाई आपको, क्योंकि अच्छे लोग को तो वैसे भी आजकल लोग देखना पसंद नहीं कर रहे हैं। ख़राब दे आपको लगता है कि मैं ख़राब दिखता हूँ, मैं नहीं बना सकता, मेरे को बोलते नहीं आता, तो सबसे पहले तो आपको ही अपना चैनल बनाना चाहिए। और जो आप, आप अगर ख़राब दिखते हैं ना, मैं इस टॉपिक पे वीडियो लाने वाला हूँ, बहुत ज़बरदस्त वीडियो होगी, आपको हंसी भी आएगी, मोटिवेशन भी मिलेगा, आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। अभी इन फ्यूचर आने वाली है, अब पता नहीं अगले हफ्ते आएगी या महीने में आएगी पता नहीं, लेकिन जल्दी मैं लाने की कोशिश करूंगा। बस thank you इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope कि आप मेरी बातों से सहमत होंगे और मेरी बात आपको समझ में आई होगी, और समझ में आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक दीजिए, और कहाँ तक आपको मेरी बात सही लगी नीचे कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आप करेंगे या नहीं करेंगे, मेरी बात क्या गलत है या सही है, सारी चीज़ें आप बता सकते हैं। Thank you आपको ये वीडियो देखने के लिए। श्री सीताराम।